Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT। दोस्तों, एक और जहां पे राज्य निर्वाचन आयोग उत्तर प्रदेश का सख्त आदेश कि त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव कराने हैं। दोस्तों, एक संवैधानिक निकाय का आदेश है। सक्षम आला अधिकारी अपने अधीनस्थों को आदेशित कर रहे हैं। सरकारी सेवाओं में होने का ये पार्ट ऑफ ड्यूटी है, ये कर्तव्य है, इसे करने होते हैं। तमाम विषम और प्रतिकूल परिस्थितियों में जो भी अधीनस्थ कर्मचारी रहे, शिक्षक रहे, अधिकारी रहे, उन्होंने बड़ी ही संजीदगी और बहादुरी के साथ अपने कर्तव्यों का निर्वहन किया। लेकिन दोस्तों, जिस रूप में कोविड-19 वैश्विक महामारी चारों ओर चारों ओर दोस्तों ट्रांसमिट हो चुकी है, उसने संक्रमण के रेट को बढ़ाया। तमाम ऐसे शिक्षक भाई बहन रहे, तमाम ऐसे सक्षम अधिकारी रहे जो कि कोरोना की गिरफ्त में आकर के असमय काल के गाल में दोस्तों समा गए। अब सियासत भी दोस्तों गर्म हो गई है, विपक्ष भी आक्रामक और हमलावर हो गया है। उत्तर प्रदेश में विपक्ष की भूमिका में जो प्रियंका वाड्रा गांधी हैं दोस्तों, वो सक्रिय हो गई हैं। उन्होंने मांग किया है कि यूपी पंचायत चुनाव की ड्यूटी में लगभग 500 शिक्षकों की मृत्यु की खबर दुखद और डरावनी है। चुनाव ड्यूटी करने वालों की सुरक्षा का प्रबंध लचर था तो उनको क्यों भेजा। सभी शिक्षकों के परिवारों को 50 लाख रुपए मुआवजा व आश्रितों को नौकरी की मांग का मैं पुरजोर समर्थन करता हूँ, करती हूँ, सॉरी। दोस्तों, आप देख रहे हैं ये प्रियंका गांधी वाड्रा ने ट्वीट कर रखा है कि यूपी पंचायत चुनावों की ड्यूटी में लगे लगभग 500 शिक्षकों की मृत्यु की खबर दुखद और डरावनी है। चुनाव ड्यूटी करने वालों की सुरक्षा का प्रबंध लचर था तो उनको क्यों भेजा। सभी शिक्षकों के परिवारों को 50 लाख रुपए मुआवजा व आश्रितों की को नौकरी का की मांग का मैं पुरजोर समर्थन कर, करती हूँ। आगे दोस्तों, इसी रूप में उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव जी ने भी अपनी आवाज़ दोस्तों मुखर किया है।
आपने ये कहा है कि पंचायत चुनाव में इलेक्शन ड्यूटी में जिन अधिकारियों, शिक्षकों व कर्मचारियों की मृत्यु कोरोना संक्रमण से हुई है, उनके परिवारों को उत्तर प्रदेश सरकार तत्काल 50 लाख रुपए की सहायता राशि प्रदान करे। भाजपा सरकार सुरक्षा दे, अन्यथा सरकारी कर्मी व शिक्षक मतगणना का बहिष्कार करने पर बाध्य हो जाएंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, अखिलेश यादव जी का ट्वीट है कि पंचायत चुनाव में इलेक्शन ड्यूटी में जिन अधिकारियों, शिक्षकों व कर्मचारियों की मृत्यु कोरोना संक्रमण से हुई है, उनके परिवारों को उत्तर प्रदेश सरकार तत्काल 50 लाख की सहायता राशि प्रदान करे। भाजपा सरकार सुरक्षा दे, अन्यथा सरकारी कर्मी व शिक्षक मतगणना का बहिष्कार करने पर बाध्य हो जाएंगे। सीधी सी बात है दोस्तों, जिन परिवारों ने अपने अजीज़ को खोया है, महज पैसा उसकी भरपाई नहीं हो पाएगी, लेकिन तो भी दुख की इस घड़ी में, वेदना की इस घड़ी में ऐसे परिवारों के साथ दोस्तों साथ खड़े होने की ज़रूरत है। और सरकार को ये मांग दोस्तों बिल्कुल माननी चाहिए कि कम से कम जिस परिवार ने अपने हीरे को खोया है उन्हें वापस तो नहीं किया जा सकता है, बट उन्हें जो इकोनॉमिक कंपनसेशन है बिल्कुल उनके अकाउंट में बिना किसी परेशानी के, बिना किसी शोषण के, बहुत ही पारदर्शी तरीके से उन तक पहुँच, पैसा भी पहुँच जाए और साथ ही परिवार में एक सदस्य को दोस्तों नौकरी अवश्य मिले। बाद में हम बात करेंगे, यहाँ प्रेषक हैं राजेंद्र कुमार तिवारी, मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन। और यहाँ पे दोस्तों पत्र जारी करके बताते हैं कि कोविड-19 के प्रभावी नियंत्रण हेतु गृह मंत्रालय भारत सरकार के आदेश संख्या दिनांक 26 अप्रैल 2021 द्वारा निर्गत गाइडलाइंस का अनुपालन है। दोस्तों कोविड-19 का उच्च पॉजिटिव रेट है और चहुओर ये फैल गया है। अब आप मान के चलिए कि वायरस संचरण की गति को समझना है और पूरा का पूरा दोस्तों ये बात पे फोकस है कि पॉजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आया हुआ व्यक्ति क्वारंटाइन हो, आइसोलेट हो, उसका परीक्षण किया जाए। अब फिर से वो कवायद दोस्तों शुरू हो गई है जो पहले फेज़ में थी। रात्रि कर्फ्यू लगना है, धारा 144 लागू होनी है और सामाजिक, राजनीतिक, खेल, मनोरंजन, अकादमिक, सांस्कृतिक, धार्मिक उत्सव से संबंधित तथा अन्य भीड़ तथा सभाओं को प्रतिबंधित किया जाए। शादी समारोह है तो 50 व्यक्ति की उपस्थिति होगी। दाह संस्कार, अंतिम संस्कार 20 व्यक्तियों की उपस्थिति को अनुमति दिया जाए। समस्त shopping complex, cinema hall, restaurants एवं बार, खेल complex, gym, spa, swimming pool, धार्मिक स्थानों को दोस्तों बंद कर दिया जाएगा।
आवश्यक सेवाएं एवं गतिविधियां जैसे स्वास्थ्य सेवा, पुलिस, अग्नि, बैंक, विद्युत, जल एवं सिंचाई, आम परिवहन के निर्धारित संचालन, आवश्यक सेवाओं और गतिविधियों जो सुचारू रूप से संचालित किया जाना आवश्यक है को जारी रखा जाएगा। इस प्रकार की सेवाएं सरकारी एवं निजी क्षेत्रों दोनों में दोस्तों लागू होंगी। सार्वजनिक परिवहन की अगर हम बात करें तो रेलवे, मेट्रो, बसें, कैब्स अधिकतम 50 परसेंट क्षमता के साथ संचालित किए जाएंगे। आवश्यक वस्तुओं के परिवहन के साथ साथ अंतर्राज्यीय एवं अंतःराज्यीय में होने वाले संचालन पर किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं होगा। समस्त सरकारी और निजी, दोस्तों यहाँ ये इम्पोर्टेंट है कि गवर्नमेंट जो भी इस्टेब्लिशमेंट है, सरकारी और निजी दोनों अपने अधिकतम 50 परसेंट कर्मचारियों के साथ कार्य करेंगे। यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है रैपिड एंटीजन टेस्ट भी होना है। समस्त औद्योगिक वैज्ञानिक प्रतिष्ठान सरकारी और निजी दोनों अपने कार्यबल के साथ भौतिक दूरी मानदंडों, फिजिकल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स के अनुरूप कार्य करेंगे। साथ ही उनका समय समय पर रैपिड एंटीजन टेस्ट के माध्यम से ऐसी स्थिति में जब कोई व्यक्ति फ्लू जैसे लक्षणों के साथ चिन्हित किया जाता है, परीक्षण किया जाएगा। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि ये सारे प्रतिबंध आगामी चौदह दिनों तक लागू रहेंगे। पूरी पूरी व्यवस्था फिर से दोस्तों पटरी पे लौट आई है। जो सारी सारे प्रतिबंध और सारे एक प्रकार से आप ये कहें कि रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे वो पुनः वापस लौट रहे हैं। यहाँ बात की जा रही है कि रैपिड एंटीजन टेस्ट के माध्यम से परीक्षण किए जाएं और संक्रमण के लिए निगेटिव पाए जाने वाले व्यक्ति जिनमें लक्षण मौजूद हैं उनका पुनः आरटीपीसीआर के माध्यम से परीक्षण किया जाए। दोस्तों आप देख रहे हैं सारी बातें हो रही हैं। ये सारे प्रतिबंध चौदह दिन तक दोस्तों जारी रहेंगे और ये सारी की सारी व्यवस्था एक बीमारी की वजह से है और ये जो बीमारी है जानलेवा है, किसी को भी दोस्तों छोड़ती नहीं है। ऐसी स्थिति में युद्ध स्तर पर कार्य करने की आवश्यकता है। हमें ऐसा लगता है कि ये राष्ट्रीय आपात लगाने की सरकार को ज़रूरत है ताकि पूरे के पूरे जो महकमा है, पूरा का पूरा जो समुदाय है, उसके स्वास्थ्य और उसके जीवन की रक्षा किया जा सके। दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा? आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करें, चैनल पर कमेंट करें। लेकिन अगर आप EDUCATIONAL INSIGHT by Ajay P Dubey नामक चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.